Everyone, welcome back to my channel. So I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। तो हमारा न्यू टॉपिक है प्लांट पैथोलॉजी में, वो है लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो। ठीक है, तो आज हमने फाइनली डिसीज स्टार्ट कर दिया। इससे पहले हम लोगों ने बहुत सारी प्लांट पैथोलॉजी की क्लासेस की हैं जिसमें हमने हलवा क्लियर कर लिया है हर एक टॉपिक को। आज हम लोग फाइनली डिसीज़ पर आ गए हैं। तो late blight of potato is our first disease जिसके बारे में हमें आज पढ़ना है। तो देखिए भाई, आपके सिलेबस में भी बहुत अच्छे से लिखा हुआ है बड़े बड़े अक्षरों में कि भाई पहले तो डिसीज़ पढ़ लो कि कौन सी डिसीज़ है। तो डिसीज़ है लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो। फिर हमें पैथोजन पढ़ना है कि कौन सा पैथोजन उसको कॉज कर रहा है। तो फाइटोप्थोरा इन्फेस्टेंस। तो ये याद रखना कि जो लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो है वो एक्चुअली में एक फंगल डिसीज़ है, क्योंकि जो हमारा फाइटोप्थोरा इन्फेस्टेंस है वो एक फंगस है। ठीक है, फिर होस्ट प्लांट क्या है, सोलेनम ट्यूबरोसम, जो कि है पोटैटो। ठीक है, तो देखो ये तो बहुत ईजी है ना, ये चार पांच चीज़ें तो मैं आपको अभी बता रही हूँ कैसे लिखना है। फिर इन्फेक्टेड पार्ट, जब किसी भी प्लांट्स में लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो होता है तो सबसे ज़्यादा अगर कोई प्लांट अफेक्ट होता है, कोई भी प्लांट का पार्ट, तो वो है लीफ, ब्रांच और ट्यूबर, मतलब कि पत्तियाँ, तना और जो वो आलू आता है ना ट्यूबर, आल, मतलब देखो आलू जो है उसी को हम लोग ट्यूबर बोलते हैं, कंफ्यूज नहीं होना। ठीक है, वही सीड है, वही ट्यूबर है, वही पोटैटो है। ठीक है, तो ये याद रखना। तो डिसीज़ क्या हो गई, लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो। कौन ये बीमारी फैला रहा है, फाइटोप्थोरा इन्फेस्टेंस। भाई किस पर फैल रही है, तो पोटैटो का ही नेम याद रखना होगा ना, बॉटनिकल नेम सोलेनम ट्यूबरोसम। और कौन कौन सा पार्ट खराब हो रहा है, तो लीफ, ब्रांचेस एंड ट्यूबर। ठीक है, उसके बाद देखिए होस्ट प्लांट जो है हमारा पोटैटो, उसका थोड़ा बहुत स्ट्रक्चर देख लेते हैं। भाई इसमें फ्लावर भी आता है, ठीक है, इनफ्लोरेसेंस है ये इनकी, ये इनमें फ्रूट्स होते हैं, लेटरल स्टेम होती है, मेन स्टेम होगा, लीफ जो कि इसका कंसर्न है भाई यही खराब होगा। फिर ट्यूबर जो हमारे आलू हैं, क्योंकि ये सोलेनेसी फैमिली में है और सोलेनेसी फैमिली में हम लोगों ने पढ़ा था कि स्वोलन इसमें स्ट्रक्चर्स पाए जाते हैं। जब रूट में हम देखते हैं तो स्वोलन स्ट्रक्चर हो जाते हैं। क्यों होते हैं? फॉर द स्टोरेज, ठीक है, for storage of food material. तो याद रखना कि जो हमारा होस्ट प्लांट है that is Solanum tuberosum, that is again potato, वो हमारा सोलेनेसी फैमिली से आता है। ठीक है, सोलेनेसी फैमिली से आता है। और सोलेनेसी फैमिली में हमने पढ़ा था कि स्वोलन स्ट्रक्चर्स हो जाते हैं हमारे रूट में। ठीक है, स्वोलन रूट होता है। क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पर फूड मटेरियल का, फूड मटेरियल का हमें स्टोरेज देखने को मिलता है। ठीक है, तो अंडरग्राउंड स्टेम जो है, तो आपसे अगर मैं क्वेश्चन पूछूं कि पोटैटो क्या है, पोटैटो मॉडिफाइड स्टेम है, लीफ है, ब्रांच है, इन्फ्लोरेसेंस है, क्या है, तो आप क्या बोलोगे कि पोटैटो हमारा मॉडिफिकेशन ऑफ रूट है। ठीक है, मॉडिफिकेशन ऑफ रूट है। ओके, उसके बाद देखिए पैथोजन की बात करें तो पैथोजन जो हमारा था फाइटोफ्थोरा इन्फेस्टेंस, उसकी फैमिली है ऊमाइसिटीज, ऑर्डर है पर्सोनोस्पोरेल्स, फैमिली है पर्सेनोस्पोरेसी, जीनस है फाइटोप्थोरा और स्पीसीज है इन्फेस्टेंस। तो ये कुछ ऐसा दिखाई देता है। ठीक है, फाइटोप्थोरा इन्फेस्टेंस एक ऊमाइसिटीज है, एज I said fungus है। ये इंटरसेलुलरी एंड इंट्रासेलुलरी दोनों तरीके से अंदर भी प्रेजेंट हो सकता है होस्ट के और बाहर भी प्रेजेंट हो सकता है सेल के।
हैव फ्री ब्रांचिंग, इनके पास फ्री ब्रांचिंग होती है। हाइफी प्रेजेंट होता है, भाई हाइफी से ही तो ये अंदर पेनिट्रेट करेंगे ना किसी भी होस्ट के सेल में। फिर सिंगल भी हो सकती है और क्लब शेप के हॉस्टेरिया भी हो सकते हैं, ठीक है। इन्फेस्टेंस का जो स्पोरेंजियम होता है वो सबसे पहले ब्रांच के टिप पे या फिर लीफ के मतलब नीचे, निचले वाले साइड पे, अंडर साइड, ठीक है, लोअर पार्ट पे सबसे जल्दी ये ग्रो करते हैं। These sporangium are spread through wind, wind के द्वारा ये इनका क्या होता है, डेसी, आ, मतलब डेसिकेशन क्या यहाँ पर बोलेंगे, मतलब ये फैलते हैं विंड के द्वारा और जर्मिनेट इन जर्म ट्यूब का आ, मतलब फॉर्मेशन करते हैं और इन्फेक्शन को कॉज करते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो फेमस आयरलैंड फेमाइन हुआ था 1845, जो कि बहुत ही गंदा वर्स्ट टाइम था ये आयरलैंड में, ठीक है, जहाँ पर ये हुआ था कि पोटैटो की कमी पड़ गई थी, जिसकी वजह से लोग खाना खाने के लिए तरस गए थे, ठीक है। और ये बस किस वजह से हुआ था, क्योंकि लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो यहाँ पर हो गए थे पूरे के पूरे पोटैटो में, ठीक है, मतलब पूरे जगह जहाँ पर भी पोटैटो ग्रो हो रहा था वहाँ पर लेट ब्लाइट ऑफ मतलब लेट ब्लाइट की डिसीज़ कॉज हो जा रही थी, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा एक भुखमरी का कारण बन गया था, लोग ऐसे ना ऐसे इतने परेशान हो गए थे, ठीक है, बहुत लोगों की डेथ हुई थी यहाँ पर। तो ये बहुत गंदा डिसीज़ है, एक तरीके से आप बोल सकते हो वर्स्ट डिसीज़ होता है ये। कोई भी डिसीज़ में आप ये लाइन ज़रूर जोड़ देना पेपर में कि this is the worst disease, क्योंकि डिसीज़ तो वर्स्ट होगा ही ना, लेकिन ये बहुत ज़्यादा वर्स्ट था, ठीक है, बहुत ख़राब डिसीज़ था, तो बहुत लोगों की जान इसने ली है। सिम्टम्स देखें तो सबसे पहला जो सिम्टम होता है वो ब्राउन स्पॉट, ठीक है, भूरे, भूरे कलर का, ठीक है, भूरे कलर का स्पॉट आपको दिखाई देगा या फिर नेक्रोटिक एरिया दिखाई देगा, जो कि सबसे पहले आपको लीफ पे शो होंगे। लीफ पे ये जो हैं पहले तो छोटे होंगे, बहुत छोटे होंगे, लेकिन फिर ये धीरे धीरे करके बड़े होने लगेंगे। ये जो स्पॉट्स हैं पहले इतने छोटे थे, अब वो इतने बड़े होने लगेंगे, तो हम इसको बोलेंगे कि ये पहले ब्राउन थे, अब ये ब्लैक होकर के लीशन मतलब जख्म नुमा एक स्ट्रक्चर बना लेंगे। फिर जो लीशंस होते हैं वो सबसे पहले मार्जिन जो लीफ होती है उसके टिप पे दिखाई देती है, फिर ये वहाँ से मतलब ये लीफ है ना, तो सबसे पहले ऐसे ऊपर दिखाई देगी, मतलब टिप पे ऐसे दिखाई देगी, ठीक है, उसके बाद फिर वो नीचे ऐसे स्पोरेंज, देखो ये ऐसे नीचे स्प्रेड होती जाएगी, ठीक है, ऐसे नीचे डाउनवर्ड की तरफ इन, आ, होगी, फिर डाउनवर्ड से ये इनवर्ड की तरफ जाएगी, ठीक है, और फिर ये पूरे के पूरे साइज में इंक्रीज करने लगेगी और पूरी की पूरी लीफ को क्या करेगी, ख़राब कर देगी। सबसे पहले मैंने बताया था ना कि लोअर जो लीफ होती है वो अटैक होती हैं। The underside of the leaf show whitish and greyish fungal growth and downward hanging of sporangiophores with sporangia. तो आप माइक्रोस्कोप से देखोगे तो लीफ का जो लोअर पार्ट है ना, वहाँ पर आपको वाइटिश और ग्रेइश कलर के फंगल ग्रोथ दिखेंगे, ठीक है। वो ग्रोथ में आपको ये दिखाई देगा कि जो स्पोरेंजिया है वो एक्चुअली में जो फंगस का स्पोरेंजियोफोर है उसमें से आपको लटकता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। मैं अभी आपको इसका स्ट्रक्चर दिखाती हूँ। ट्यूबर जो होते हैं वो इन्फेक्टेड होते हैं क्योंकि वो प्लांट से अटैच्ड होते हैं। अब भाई प्लांट से अटैच हैं तो वो एक्चुअली में वो भी तो इन्फेक्ट होंगे, कैसे होंगे ये डिसीज साइकिल में आपको बताऊंगी। जो फर्स्ट सिम्टम होता है ट्यूबर का वो ब्राउन पर्पलिश कलर, मतलब अगर आलू लिया और उसको आपको देखना है कि इसमें फाइटोप्थोरा इन्फेस्टेंस ने कॉज किया है डिसीज या नहीं, तो आप ये देखोगे कि जो आलू की स्किन होगी ना, वहाँ पर ब्राउन और पर्पल कलर के डिसकलराइजेशन, मतलब ब्राउन कलर पर्पल कलर के स्पॉट्स दिखाई देने लगेंगे। तो ये आपको समझ में आ जाएगा कि ये जो है ये खराब आलू है, ठीक है। अब देखो जब लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो होता है तो देख रहे हो, ये देखो लीफ, लीफ का ये ना पीछे वाला साइड है, लोअर साइड है, देख रहे हो, दिस वन, ये ऐसे पूरे स्टेम हो जाते हैं। मैंने बताया था ना स्टेम, लीफ, और अभी ट्यूबर भी दिखा दूंगी। देखो लीफ इस तरीके से लीशंस दिखाई देते हैं। ये देखो पूरे के पूरे, पूरे के पूरे जो जहाँ पर कल्टीवेशन हुआ है वो पूरा का पूरा जगह ही ख़राब हो गया, क्योंकि पूरे प्लांट्स में डिसीज़ पकड़ लिया। फिर देखो यहाँ पर ट्यूबर देख रहे हो, ये ट्यूबर है, कितने गंदे तरीके से बेचारे इन्फेक्ट हुए हैं। लीफ का lower side, this is what sporangiospore, ठीक है, ये स्पोरेंजियोस्पोर है, ये है हमारा स्पोरेंजिया। तो ये जो स्पोरेंजिया है ये एक्चुअली में हमें अगर हम देखें ना, अगर हम माइक्रोस्कोप से देखें तो ये हमें यहाँ से ऐसे लटकते हुए दिखाई देंगे, मतलब कि ये स्पोरेंजियोस्पोर होगा और उसके ऊपर ऐसे ये लटकते हुए दिखाई देंगे वाइटिश एंड ग्रेश कलर में, ठीक है। उसके बाद disease cycle, disease cycle, disease cycle समझने से पहले मेरा एक छोटा सा स्टोरी समझो, मे बी उससे आपको जल्दी समझ में आ जाए। देखिए मेरा क्या है, मेरे घर में मैंने एक एरिया लिया हुआ है, ठीक है। मान लीजिए कि ये एक एरिया है मेरे घर में जहाँ पर हमने पोटैटो की बागबानी की है, ठीक है। बागबानी I think सभी को बोलते हैं ना, ऐसे फ्लावर भी करो या फिर, अ, वेजिटेबल्स की करो। तो इस एरिया पे हमने बहुत सारे पोटैटो के ट्यूबर्स लगाए हुए हैं जो कि प्लांट बन चुके हैं, ठीक है, ये एरिया पे। अब हम, हम चाह रहे हैं कि हमारे घर में अभी और ज़्यादा हो, हम और भी ज़्यादा पोटैटो हमको मिले। तो हम गए, रात में गए और हम खरीद करके लेके आए। तो अब एक पोटैटो तो नहीं खरीद के लाएंगे ना, तो हम गए तो एक किलो पोटैटो खरीद के लाए। तो मान लो कि ये हमने पोटैटो ला करके और किचन में रख दिया, ठीक है, हमने इस किचन में रख दिया, लेकिन हमने ये ध्यान नहीं दिया कि इसमें से जो एक पोटैटो था वो एक्चुअली में इन्फेक्टेड था, हमने ये ध्यान ही नहीं दिया, तो ये इन्फेक्टेड था। अब हम क्या करेंगे कि मान लीजिए कि हमें, हमने ध्यान नहीं दिया और ये इन्फेक्ट कर देगा और भी रात भर में ये सभी के सभी उसके पास वाले जितने ट्यूबर्स होंगे वहाँ तक ये फैलता जाएगा और इन्फेक्ट करता जाएगा। अब हमने क्या सोचा, हम इतने पागल पागल एक्चुअली में ऐसे ही डिसीज़ कॉज होते हैं। हम क्या करेंगे, इसमें से एक पोटैटो हम देखें, अच्छा ये तो ख़राब है, हम क्या करेंगे इसको फेंक दिए। मान लो कि हमने इस कॉर्नर पे ला करके इसको फेंक दिया, हमने सोचा कि ठीक है यार ख़राब है फेंक दिया, हमें नहीं उतनी नॉलेज है, ठीक है, कि इसमें डिसीज़ है तो ये बाद में कॉज करेगा, तो हमने इसको यहाँ पर फेंक दिया। अब यहाँ पर हमने इसको फेंका हुआ है तो जो प्लांट्स हमारे ये जो प्लांट्स हैं हमारे, ये जो ग्रोथ किए हैं, जब ये इसके कांटेक्ट में आएंगे, यहाँ से ये धीरे धीरे जो हमारा फाइटोफ्थोरा इन्फेस्टेंस है वो एक्चुअली में इस न्यूली प्लांट पर, हेल्दी प्लांट पर आएगा। और जब वहाँ पर आएगा तो वो सबसे पहले सूट को क्या करेगा, शूट जो बीच वाली मेन होती है शूट, उस पर आएगा। फिर वहाँ से वो जो माइसीलियम है, अब वहाँ पर उसको अच्छा खासा जगह मिल गया भाई, हेल्दी मिल गया, वो अपने माइसीलियम को कॉर्टिकल रीजन, सेल का जो कॉर्टिकल रीजन है उसमें जा करके पेनिट्रेट, घुसने की कोशिश करेगा, डिस्कलर करेगा। फिर माइसीलियम एरियल पार्ट में घुसेगा, एरियल पार्ट पर जाते ही वो स्पोरेंजियो स्पोर को डेवलप करेगा। जो फोर का डेवलपमेंट कहाँ करेगा, लीफ के स्टोमेटा के थ्रू वो स्पोरेंजियो स्पोर का डेवलपमेंट करेगा। और ब्रांचेज में जो स्टोमेटा होते हैं, लेंटिसेल होते हैं, वहाँ से भी वो स्पोरेंजियो स्पोर का डेवलप करेंगे, ठीक है। डेवलप करने के बाद जो स्पोरेंजियो फोर है वो स्पोरेंजिया बनाएगा। स्पोरेंजिया जो है वो डिटैच हो जाएगा, टूट जाएगा स्पोरेंजियो स्पोर से और ईजिली एयर और वाटर से क्या करेगा, फैलेगा। क्या करेगा, फैलेगा थ्रू वाटर, थ्रू एयर। तो मान लो कि हमारा एक ही प्लांट तो यहाँ पे इस छोटे वाले इस, इसके वजह से हमारा एक प्लांट भाई डिस्टर्ब हुआ, डिसीज्ड हुआ। अब यहाँ से एयर और वाटर के थ्रू हम या ये दूसरे वाले प्लांट्स पे भी जाएगा, ये दूसरे वाले प्लांट पे जाएगा तो उनको भी इन्फेक्ट करेगा। ऐसे ही ये बहुत सारे प्लांट, प्लांट्स को इन्फेक्ट करते जाएंगे थ्रू एयर एंड वाटर। जो स्पोरेंजियो स्पोर होगा वो हाँ वही हेल्दी प्लांट पे भाई न्यूली जो हेल्दी प्लांट है उन पे जा करके वो लैंड करेंगे, वहाँ पर बैठेंगे। जब बैठेंगे तो उनके लीफ और स्टेम को वो क्या करेंगे, वो इन्फेक्ट करेंगे। और इसमें से कुछ स्पोरेंजियो स्पोर जो है ना वो नीचे भी गिर जाएंगे, और जब नीचे गिरेंगे, जब सॉइल में गिरेंगे तो वो जा करके ट्यूबर को इन्फेक्ट करेंगे और ट्यूबर पे जर्मिनेट करके वहाँ पर डिसीज़ को कॉज करेंगे, ठीक है। ये डिसीज साइकिल था। स्पोरेंजिया जो होता है वो जर्मिनेट करता है, फॉर्मेशन करता है जर्म ट्यूब का, जो कि आपके लीफ में एंटर होता है स्टोमेटा के थ्रू या फिर लेंटिसेल के थ्रू ब्रांचेज में। ये जो जर्म ट्यूब होता है वो लीफ क्यूटिकल को पेनिट्रेट करते हैं और न्यू माइसीलियम का फॉर्मेशन करते हैं। जो स्पोरेंजिया होते हैं वो कुछ जो होते हैं वो हेल्दी प्लांट्स तक नहीं पहुंच पाते हैं और नीचे गिर जाते हैं हमारे सॉयल में। तो जो सॉयल में गिरे हुए जो स्पोरेंजिया होते हैं वो जू स्पोर का फॉर्मेशन करते हैं और जर्मिनेट करते हैं एंड ट्यूबर को पेनिट्रेट, उसमें घुसते हैं, माइसीलियम की ग्रोथ करते हैं और सेल का, जो सेल के बीच में हॉस्टेरिया का फॉर्मेशन कर देते हैं, जिससे कि पूरा का पूरा डिसीज फैल जाता है। अब देखिए हार्वेस्टिंग के टाइम पे जब कुछ मेंबर्स जो होते हैं वो कॉन्टामिनेटेड ही होते हैं हमारे लिविंग स्पोरेंजिया से, तो उस टाइम पर हम ये देखते हैं कि पूरा का पूरा, ठीक है, पूरा का पूरा एक जो एरिया जहां हमने प्लांटिंग की हुई है पोटैटो की, वो पूरा का पूरा ही ख़राब हो जाता है, only because of this air and water के द्वारा इसका जो फैलना हो रहा है, ठीक है। इसीलिए अभी आगे मैं प्रिवेंशन में आपको बताऊंगी कि क्या करना चाहिए। यहाँ पर देखिए हमने दो चीज़ें पढ़ी हैं, I hope कि आपको ये दिखाई देगा।
देखिए यहाँ पर स्पोरेंजियम, ठीक है, स्पोरेंजियम जो है ना वो या तो स्पोरेंजियम जर्म ट्यूब का फॉर्मेशन करेगा, ठीक है, या तो जर्म ट्यूब का फॉर्मेशन करेगा भाई डायरेक्ट लीफ और ब्रांच पे जा करके, या तो वो अगर नीचे गिर गया तो वो जू स्पोर का फॉर्मेशन करेगा। जू स्पोर का फॉर्मेशन करते ही वो क्या करेगा, लीफ के, ठीक है, इन्फेक्टेड मतलब लीफ के अंदर घुसेगा ऐसे, ठीक है, ये घुस गया, लीफ क्या हो गई, इन्फेक्टेड हो गई, लीफ इन्फेक्टेड हो गई तो भाई हमारा देखो फिर ये आगे मतलब प्रोसेस चलती जाएगी, जो मैंने आपको बताया कि लीफ इन्फेक्टेड हो जाएगी तो फिर शूट ब्रांचेस भी इन्फेक्टेड हो जाएंगे, फिर नीचे ट्यूबर्स जो हैं वो भी भाई क्योंकि प्लांट से वो अटैच्ड हैं तो वो भी क्या होते जाएंगे, पूरे के पूरे इन्फेक्ट होते जाएंगे, ठीक है। तो ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला जो पार्ट है मैं इसको ना आपको टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगी, ये बहुत अच्छा है, इसको आप बना भी सकते हो अपने चार्ट पेपर पे, तो I hope कि ये आपको हेल्प करेगा, ठीक है। तो यही था डिसीज साइकिल। उसके बाद कंट्रोल एंड प्रिवेंशन में देखें तो सबसे पहले तो भाई हमें सेलेक्ट, हमें ट्यूबर, जैसे मैंने गलती की, हम खरीद के लेके आए, हमें नहीं पता था कि भाई वो ट्यूबर क्या है, वो इन्फेक्टेड है, और हमने उसकी वजह से पूरा का पूरा अपना खेती ही बर्बाद कर दी। तो ये गलती नहीं करना है, ट्यूबर का सिलेक्शन अच्छे से करना है। ट्यूबर का सिलेक्शन अगर अच्छे से करेंगे तो हमारा अच्छे से अच्छा प्लांटिंग हमको मिलेगा, ठीक है। तो थॉरली सिलेक्शन करना चाहिए ट्यूबर्स का। उसके बाद स्टोरेज एट ट्यूबर, हाँ ट्यूबर को 40 डिग्री फ़ारेनहाइट में कूलिंग में, बहुत ज़्यादा कूलिंग में रखने से भी बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। देख रहे हो ये एसी लगा है और ये सारे ट्यूबर्स हैं। अगर हम ट्यूबर्स को कोल्ड प्लेसेस में रखते हैं तो ये रिड्यूस कर देते हैं किसी भी पैथोजन की जर्मिनेशन एंड इन्फेक्शन को, ठीक है। उसके बाद बर्निंग ऑफ क्रॉप रेजिड्यू, जैसे मैंने आपको बताया ना कि अगर हम वही इन्फेक्टेड प्लांट्स को वैसे ही छोड़ दें कटाई के बाद तो वो अगले जो न्यू प्लांट्स होंगे उनको भी इन्फेक्ट करेंगे। तो हमें क्या करना चाहिए, जितने भी रिमेनिंग रेजिड्यू हैं उन सभी को अच्छे से जला देना चाहिए। जब हम जला देंगे तो कोई भी कोई, आ, कोई भी किसी भी तरीके का इन्फेक्शन किसी भी फील्ड में नहीं होगा। फिर अगर हम फंगीसाइड का यूज़ करें, स्पेसिफिकली अगर हम लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो की बात करें तो पैरेनॉक्स, Blitox 50, Diathene Z seventy eight and Diathene M twenty two, ये जो होते हैं ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल होते हैं, ठीक है। दे आर कॉपर फंगीसाइड और इनका हर वीक या फिर फिफ्टीन डेज़ सिक्सटीन डेज़ के बाद अगर हम इसका आ, मतलब छिड़काव करते हैं तो हमें बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है और लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो की डिसीज़ नहीं होती है। फिर रेजिस्टेंट वैरायटी जैसे कि कुफरी नवतल, ठीक है, कुफरी की जितनी भी वैरायटी होती है हमारे पोटैटो की वो एक्चुअली में रेजिस्टेंट, जैसे कि आपको पता होगा कि बीटी, ठीक है, बीटी कॉटन या फिर बीटी ऐसे पोटैटो, तो इन सभी में ना ये पहले से ही रेजिस्टेंट होते हैं। अगर इन पर फाइटोफ्थोरा आ भी गए तो इनका कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे। तो आप बहुत ज़्यादा रिस्क लेने से अच्छा है कि ऐसे ही वैरायटी को चुनो जहाँ पर डिसीज़ का कोई चांस ही ना हो, ठीक है। तो आप यूज़ बहुत अच्छा कर सकते हो कि आप रेजिस्टेंट वैरायटी के पोटैटो को चुनो तो फिर वो डिसीज़ नहीं होगी। तो this is all about the today's video and I hope कि आपको हेल्प करेगी ये वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, be happy, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, शेयर करते रहिए। Bye bye.